Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Gents sweater, ladies sweater, girls sweater, baby sweater. इसके अलावा आप इस पैटर्न को कैप, ब्लैंकेट, स्कार्फ आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फाइव के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने फोर फंदे एक्स्ट्रा डालने हैं। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से फर्स्ट रो, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो, पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट एक दो तीन, अब तीन फंदों में हमने पैटर्न डालना है। तो देखिए एक दो, दो फंदे आगे करने के बाद देखिए जो स्पेस दिखाई दे रहा है यहाँ पे हम ऐसे सिलाई डालेंगे और एक मीडियम लूज फंदा बना लेंगे इस तरीके से। देखिए फिर धागा अपनी साइड करेंगे। अब नेक्स्ट इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे। तो देखिए बैक साइड की तरफ से ऐसे सिलाई डालेंगे, ये देखिए, और तीन का एक कर लेंगे। ये देखिए ये तीन फंदों से हमारे तीन फंदे आ गए, एक दो तीन। अब इन तीनों फंदों को हम ऐसे स्लिप कर देंगे, ये देखिए। अब नेक्स्ट हमने इन्हीं पांच फंदों का प्रोसेस रिपीट करना है। धागा अपनी साइड करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक दो, धागा पीछे। अब नेक्स्ट देखिए तीन फंदों में पैटर्न डालना है, एक दो तीन। तो देखिए आगे के दो फंदे आगे करेंगे और ऐसे स्पेस में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे इस तरीके का, फिर दूसरा फंदा धागा आगे करके बनेगा। देखिए अपनी साइड धागा करेंगे, इससे हमारा दूसरा फंदा बन जाएगा। अब नेक्स्ट हमने इन तीन फंदों को एक साथ बुनना है। तो देखिए बैक साइड की तरफ से ऐसे तीनों फंदों में सिलाई डालेंगे और तीन का एक कर लेंगे। ये अब नेक्स्ट देखिए, धागा अपनी साइड, दो फंदे उल्टे, एक दो, फिर धागा पीछे, तीन फंदों में पैटर्न आएगा। तो देखिए दो फंदे आगे करेंगे, ऐसे स्पेस में सिलाई डालेंगे, एक मीडियम लूज फंदा बनाएंगे, धागा अपनी साइड, इससे हमारा दूसरा फंदा बनेगा। फिर इन तीन फंदों को एक साथ बुनेंगे, इससे हमारा तीसरे नंबर का फंदा बन जाएगा। ये देखिए, फिर लास्ट में देखिए दो फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से फर्स्ट रो में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। दो फंदे उल्टे बुनने हैं, तीन फंदों में पैटर्न डालना है, फिर दो फंदे उल्टे, तीन फंदों में पैटर्न डालेंगे, दो फंदे उल्टे, तीन फंदों में पैटर्न डालेंगे, फिर लास्ट में हम दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदा सीधा बुनेंगे। अब देखिए बैक साइड से सेकंड रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से जो फंदे उल्टे हैं वो बैक साइड से सीधे आएंगे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए बैक साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। अब थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। थर्ड रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने इन्हीं दो सिलाइयों के पैटर्न को बार-बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.